जही PS PCL एक्जाम दी तेरे देली अज एकमा लेक्चर है ते इस लेक्चर दो वेचे डिस्कस करांगे पावर फेक्टर दे बारे विच पावर फेक्टर बारे पावर फेक्टर नो आप लग लग त्रीके ने डिफाइन का सकते हैं the power factor of a circuit the power factor of a circuit of a circuit can be defined can be defined in one of the following ways in one of the following ways ठीके पावर फेक्टर जेड़ा basically AC circuit देवे ची वेगा ते ए पावर फेक्टर दी जड़ी वैल्य हुआ वाद दी जा कर दिया वो क्योंके देवेच दो component एधन देने जाए दो element एधन देने जिद्दा इंडक्टर ते capacitor जेड़े सिर्फ नर्जिन स्टूर करते ने उधे करके के इन दाय के एधे विच जड़ा क्रण्ट है जहां ते लीड करेगा in case of capacitor ते जहां फिर लैक करेगा in case of inductor उके उन्हों अपा अग्ये नानाल जिद्धा जिद्धा definitions करांगे नानाल उन्हों clear कर दे जामांगे ते लेक्टर बड़ा factor is equal to cos phi मतलब cosine of the angle between voltage and current cosine of the angle between voltage and current angle between voltage and current clear हो गया दूसरा की है पार factor की होएगा पार factor विल बी इक्वल टू जहां क्यालो के यह जड़ी value हो एगी हो केत्ते डेपैंडे करेगी resistance ते impedance ते it is the ratio of resistance to the impedance resistance to the impedance यह करता डेकोल resistance ते impedance ती value है गिया तो यह पार factor नूँ calculate कार साके डेको resistance to the impedance तूदी इंपिदेंच क्लीर हो गया थर्ड तरीक्का है गावा इन्हों आपा पार factor की होन दाए पार factor it is it is the ratio of true power to the apparent power true power to the apparent power power factor is equal to true power to the apparent power true power to the apparent power okay cancel हो गया की आजेगा थे कॉस पाई ओके ते वी आई कॉस्वाइ एक उन्दिये true power एक उन्दिये true power एक्च्छल पावर जड़ी सरक्ट देवेच consume होन दी पाई है उन्हों true power आख दे दूसरा की ए वी आई वी आई की उन्दिये apparent power जड़ी के पावर एक्च्छल पावर हो रही है तो जड़ी एक्टी पावर होन दिया जड़ी अपना क्यालों को सप्लाई तो लेह रहे हैं जड़ी सानों मिल दी पाई है वी आई की या apparent power apparent power clear येच कोई प्रावलम थे नहीं ओके हुन्हों दागी एके साड़ी को तेंतरा दे अलिमेंट में एकागा resistance दुज्याएगा इंडक्टन्स ता तिज्याएगा कपैस्टन्स थेक त्न तरदे इलेमेंट अंद देने के का इंडक्टन्स of the क्रण्ट जड़ा ते वोल्टेज क्रण्ट दुनों किया एक दुझ्जे दे इन फेज उन देने क्रण्ट आई एंड वोल्टेज भी इन फेज ठेक है इन फेज मतलब किया कि इन धोमा दे विच कोई भी एंगल नहीं बंदा यह भी लास्ट्र दे विच पान दस्याएं कि भी रेडों या इन फेज उन भाइ इन फेज ठीक है है एक ही आगया वी एंगल किया आगा जीरो तो तो पॉस्ट फाई जड़ा वा वो दी वैल्यू की नियू हो जेगी कॉस्ट 0 is equal to 1 कॉस्ट 0 डिग्री इस इकल टू 1 क्लिया तो यह पनगा लेकिती हुए वे कि अल्ण दगीक टे एंगल की नाम डाई गरेंट टेविट या यह थे प्यूर प्यूर अपर इंडर्टेंग तो गे लंगे ते हैंध ले विची है एंगल क्लियर हो गया कॉस नाइंटी के दे इक्कुल आजेगा जीरो दे आजेगा इस करके जड़े इंडक्टन्स ते क्पैस्टन्स जे कर प्योर हो रहा गया तो यह पावर की नीक न्यूम करनेगे जीरो करनेगे क्योंकि एदा जड़ा पावर फेक्टर को आओके ना इंड़ाए जीरो हो जनता है ठीक है वी आई कॉस फाई तो जीजेगा तो नाइंटी पूट कार दिए फिर किया जेगा वी आई कॉस नाइंटी डिग्री इस इकल टू जीरो इस इकवल टू जीरो ठीक है कोण जी फावर फेक्टर आमतोरते हं देने इलै यह उपर बोर्ड यूज कर दें लैग के एई लैगिंग्गपावर फेक्टर रहें जयल लीड नु करतांगे एई armourड़िग पारफेक्ट रहे है ठीक है लीडिंग पारफेक्ट रहे है ओके जदो करण्ट वोल्टेज नाड़ पिछे रहें दी है ते ओ लागिंग पारफेक्ट रहे है ते जदो करण्ट वोल्टेज नाड़ अगे रहें जाए ते ओ लीडिंग पारफेक्ट रहे है तो लीडिंग पार पारफेक्टर होएगा यह कर कपैस्टीव सरकेट है तो फिर लीडिंग पारफेक्टर होएगा फिर लीडिंग पारफेक्टर होएगा यह सीज़नों तो हितिया अंचरा ख़़ी होगा ठीक है तो यह मानने लोगे ते स्पोस करो पॉइंट फाइफ लिगया होगे नाल साइन कोई नहीं दितता होगा तो यह ता मतलब किया दी पारफेक्टर आफ सरकेटीज दी पारफेक्टर आफ सरकेटीज पॉइंट फाइफ ठीक है होने इस केस्ट किया क्रण्ट लैग्स भी हां इड़ी वोल्टेज लैग्स दी वोल्टेज यह देविच की हो रहा है क्रण्ट लैग्स दी वोल्टेज लैग्स दी वोल्टेज ओके ते अपा की लिखांगे पारफेक्टर पारफेक्टर नों फिर केतना लिखांगे 0.5 lagging ओके यह एथे ही crunch lead करें ठीक है crunch leads the voltage leads the voltage ओके फिर आपा लहना के 0.5 leading 0.5 leading एस ट्रीक के दना तुसे यह नूं लेख सकते यह एस ट्रीक के दना तुसे यह नूं denote कर सकते हैं ओन काल करते हैं par factor दी value की नियू की ने में दी है par factor जड़ाब आ the value of par factor will lie between 0 and 1 the value of par factor will par factor par factor will lie लाई बट्वीन, लाई बट्वीन, जीरो एंड वन, जीरो ते एक देवेचे लाई करेगा, ठीक है, पार फेक्टर कदी वी एक तो बाद नहीं होएगा, पार फेक्टर कअन नेवर हेव वैल्यू ग्रेटर दैं वन, ठीक है, ग्रेटर दैं वन, हेदा सकेल जीरोण किदा होएगा, तो यह देख सकते हैं तो यह मैक्सिमम वैल्यू दीकिनी है वन यह लीडिंग पारफेक्टर पॉइंट नाइन पॉइंट एट पॉइंट सेवन पॉइंट सिक्स एदना जीरो वाल प्रोच करेगा ओके यह से तरीके यह दर मनलोग अपन लैगिंग ला ले आए लैगिंग पा पॉइंट एट माइनस पॉइंट सेवन ओके एक ही आजेगा लीडिंग आजेगा लीडिंग आजेगा ओके क्लीर हो गया कि मालों मैक्सिमम वैल्यू धी वन रहनी है क्लियर इचको कोई के प्रॉ Lazm थी नहीं नेक्स्ट आगावट true power and reactive power, true power, reactive power, reactive power and apparent power, apparent power, apparent power, ठीक है, तो जड़ा क्रंट जीदो फ्लो करता हुआ, उदा पर्पस की हुन्दा है, उदा पर्पस ही हुन्दा है, जड़ी पावर है, माल लो पावर जड़ी सोर्स तों, सर्केट वाल ट्रांसफर होई, तो सर्केट की करता है, यह उन्नू, पावर नू जड़ी अनर्जी नू प्रफूर्ट करता है, जड़ा भी आपर चर्केट है, ज़्यू लगाया हुन्दा है, माल लो खैन है, जया लाइट है, ठीक है, तो जो साड़ी र्क्वाइर्मेंट आ होधे कार्डिंग ली, आ व्जड़ी अनर्जी आउपूर्त है, ठ के परपस की यह है क्रंट नू पास करा हूं था के जडिए पावर अपर ट्रांसफर करनी है फ्रॉम सोर्स तू लोड और सरकेट और सरकेट ख्लिर हो गया जडिए पावर अक्चली कंज्यूम उन दिया सरकेट दे वेच दिपावर विच इस अक्चली अक्चली कंज्यूम इफ है ञिए अक्चली थे कंज्यूम्ट इस साबने actually, consumed in the circuit is called true power or active power, in the circuit is called, in the circuit is called, is called the true power or active power, the true power, true power or active power or active power. ओके, तो जड़े साड़े L अते C उन देया, L और C, मतलब इंड़क्टर ते एक पैस्ट्रो उन देने, ओ पावर की नी कंज्यूम कार देने जीरो, ओ पावर की कर देने, किनी कंज्यूम कर देने, जीरो, ओ की करदेने की जड़ा पहला quarter cycle उन दावा, और पावर देखो, आप उन देक्क्टर दा C लिया लिए, इंड़क्टर दे केस्टे विच की उन दावे, एक ये साड़े वोल्टेज, वोल्टेज दी वेवा गी, त्येकरन्ट जिड़ावा ओ 90 Degree लेटर चाल दाए ठीक है उन्हें पावर की आजएगी पावर जड़ी ए ओकी हो जगी हो जिखो क्रंट जड़ाव इन्हें आपा क्रंट मान लिया इन्हें व्ल्टिज मान लिया ते क्रंट नेग्टीव है व्ल्टिज पाउसिटीव है यी मातलँ मतलब एक हाफ साइकल देवेच दो वरी होगे नाएक पॉसिटिव ہو जैगी हाँ इजडी रेटर्नों है ऐक इइस केस न वेचिक नदी काम कोई नहीं हो रहे है ठीक है ठीक है लिवेर्टिंग टीक पहले न कीं अटि टी आऄ झेली जडी पावरर वा रसीव किती सूर्स तो हुँ ठीक है अट्रीक्टर धाल रिटर्न करती ठीक है फिर रसीव करेगा फिर र कोई काम नहीं करेगा, चीछे पावर आधिे, यूज कोई नहीं नहीं होएगा, क्योंकि पावर जեडी हा true पावर चाहिनु आ पावर च्नुदों, आपा कहिनने, पावर consumed in L and sees 0 जे ये ये पावर, circulate कर दी पई है येडिये पार circulate कर दीपे ये धी पार यहां कहलो दी circulating पार circulating पार is called is called ठीक है this circulating पार येडिये circulate कर दीपे ये is called reactive पार reactive पार क्योंकर दोनों ड्रेक्शन से वे चीफ फ्लो कर दी पाहिए ये जडिपार वा ये दोनों ड्रेक्शन से वे चीफ फ्लो कर दी पाहिए ओके ठीक है घ्राइज है जैँ आपा क्या सकते है जिदो क्रॉंट इन्फेज होएगा वोल्टेज गुना क्रंट, ठीक है, वोल्टेज गुना क्रंट, तो पूरा लिखना करना, तो लिखना हम, वोल्टेज and क्रंट in phase with voltage, in phase with voltage, clear, तेर एक्टिप आर की हो जेगी फिर, रेक्टिप पार की हो जेगी, रेक्टिप पार होगी, वोल्टेज and क्रंट, ठीक है, गुना नदा निशान पादिए, क्योंकि आप पर से इनना नहीं होना आंदा, मल्टिप्लाई करांगे, पावर नू, वोल्टेज, क्रंट, 90 डिग्री, आउट ओफ फेज विद वोल्टेज, आउट ओफ फेज विद वोल्टेज, ठीक है, रेक्टिप पावर नू पता चल गया ते तो पावर नू पता चल गया, ठीक है, अन्यों तो जो इखो, यeडिए रेक्टिप पार भा सोट एक ही है, आउट ओफ फेज है, ऑकहीग है, एक ही ज़िए बेस्द आपके लिया लिए टू पार, ओकही है, एक ही आगे सा देखोल है, रेक्टिप पार, रेक्टिप पार अ क्लियर ते ए साथ गुलकी आजेगी एफ्रेंट पार एफ्रेंट पार क्लियर हो गया और एफ्रेंट पार किंद्ध यह S देनाल दिनोड कर देयां यह की आएगी V इंटू आई आए टू बार के देक्वला जेगी V I cos 5 ठीक है यह दो मैं हम फॉर्मले देगे चलेज देना मा उन्हों ते देखो ना यह टू पावर ते रेक्टी पावर जड़ी एप्रेंट पार होगी जड़ी मेंड सप्लाई माद लोग जद्दा जद्दा रेक्टी पार बदेगी उद् इसकर एक्टी पार जीरो है तो टू पावर ते यह टी बैल यू आफ के देख़ो आ जएगी आपरेंट पार देख़ो आजएगी तू पार इस इक्वल टू एन्मपी दिनाल नोड कर देए ठीक है पी दिनाल तू पार पी इस इकल टू वी आई कॉस फाई यह दा युनोट प्यूट क्यों दाए? वाट्ट वाट्स या फिर किलो वाट्स मेगा वाट्स नहीं हो सकता है। और ठीक है? उस्तो बाल गाल कर यह रेक्टी पार दी रेक्टीव पार ठीक है? रेक्टीव पार क्यों दी है? Q Q is equal to V I sin 5 यदा यूनिट के है टाम पुछल लें दिन देपेपर कर देवेच्छ एदा जड़ा जूनूट होएगा ओ की होएगा वार और के वी ए आर के वी ए आर के वी ए आर उस तुबाद गल करते हैं आप्रेंट पार दी एप्रेंट पार ऑके ऐप्रेंट पार हूं आप अपाँ एस्मिनल भी नोड करते हैं एक आजेगा v i एक आजेगा v i एदा की होएगा फिर यूनिट की होएगा va और kva और kva क्लियर हो गया होने डियाई डाइग्राम में ड्रा कीती है नुक यंदेने पार ट्रेंगल यंदेने पार ट्रेंगल बोल देने तो यह दे वेचे फिर पार फैक्टर के दे ही खोड़ आजेगा पार टुदी एक्टिव पार अपरेंट पार ठीक है क्योंकि आए ना वी-ाई कॉस फाई डिवाइड़ बाई वी-ाई वी आई कैंसल जिद्धां के उपरापकिता आ यह है की आजेगा कॉस फाई आजेगा कॉस फाई आजेगा तेजे अपनेट पार कड़नी हुए फिर कितना कड़ सकते हैं अपनेट पार दी स्क्वेर इस इकल टू पार दी स्क्वेर प्लास रेक्टिव पार दी स्क्वेर रेक्टिव पार दी स्क्वेर क्लियर हो गया ठीक है इन्हों एक नमेरिकल दे रहा हूं नमेरिकल दे नाले नू समझ दे हां ते उचता नू काफी को सिखन नू मिल जेगा ठीक है ? सोज औश सर्केट ड्राज स्पोज औश सर्केट ड्राज अर्गन्ट ओफ अर्ट ओफ 10 Ampere करन्ट वा वो एक सर्किल रा करता प्या एक वोल्टेज ओफ टूहंड़ड वोल्ट एंड इस पारफेक्टर इज एंड इस पारफेक्टर इज पारफेक्टर इज गईग गईग टीक है तो यह दे वेचे होड़ा आपपा करना सब तो पहला find apparent पार तो आपने पार कर लेना तो अपने पार तो गल कर लेने है find apparent थेक है find apparent पार true पार टे रेक्टिव पार एक टिव पार ओके ते एदे विच की होएगा फिर आपा जी एप्रेंट पार एस करनी है ठीक है उपर में लिख्या है आपा एस एप्रेंट पार उन दीए एप्रेंट पार की एस उन दीए ते एक यह उन दीए ते एस एगल टू वियाई वोल्टे इंटू कुरंट वोल्टेज किनना दूस्ट्ट है क्रकंट किनना दास एंट खेंक किनना जेगा दोए आपर विए एप्रेंट पार की एन्यों सरक्रीट ने ड्रागईती ही दोए आप इस उन दीए चाहिए उस बाद रूपार कर दीए टू पार कर देया टू पार वी आई कॉस फाई टू पार जेड़ी उन दिया वी आई कॉस फाई उन दिया कॉस फाई क्लियर ये दी वैल्यू कि नहीं आजेगी 200 गुणा 10 गुणा 0.8 पारफेक्टर देता है ना एक ना आजेगा 1600 वाट उस्तों बाद आपरेंट पार वी आई साइन फाई ठीक है ते ये दी जी ते आपा साइन देवेच पॉइंट दी वैल्यून लिखांगे कॉस फाई दी वैल्यून लिखांगे वो पॉइंट सिक्स हो बन जन्दा है 0.6 0.6 एक ना जेगा 1200 वार वी ए आर ठीक है होने इत्सों सा नुगी पता चलिया के एक्चल देवेच जड़ी साड़ी पावर कनवाट हो रही है ठीक है वो सुदां सो वाट हो रही है वाक जिड़ी पावर वो ड्रा करदा पर आय सारकेट साड़ा और 002 वी ए यह यह ओ ठीक है मतलब कीया 400 जड़ी वी ए पावर वा यहलं आपनेन पावर यहां आपनेन पावर और भीछ हो रही हो रहा है किदें करके सब्सक्राप ही, ऑäg और एक्जमपल यह पॉर एक्जमपल रहे भीचे पार्वेक्टर देडा बनी भाण दो ख़ो ख़ी यहता है तो तो पारफेक्टर वान हो गया तो उस केस दे विच की होएगा एस दी वैल्यू किन्या आगी 200 गुणा 10 ठीक है ओके एक केस लाइल ने आपका ते एक ही आगया दोस दो हियार भी है उस्तो बाद पी वी आई कॉस फाई ते यह भी किन्ना आजेगा आट आफ यहार वाट किन्ना आजेगा दो यह आर वाट आजेगा को मतलब जिन्नी अपनेट पावर वाट जिन्न मतलब ऐक्चोल सर्कृट chests जा तो यह सकलक करते पर हैं क्योंकि श्क आधी क्यों हुआ एक्स्टा पावर आपड्रा करते पर हैं सर्कृड तो ठीक है एक और ची समझलो कि हुंदा किया कि के जिद्धा मलोग पॉइंट फाइफ ठीक है ते जहां पॉइंट शिक्स पारफेक्टर राम तौरत लिखिया अंदावा एक हुंदा के किन्नी जड़ी कहलो के काम जड़ा सरकेट करदा पे आए किन्नी जड़ी पावर नूं यू यूटिलाइज करदा पे आए ठीक है किन्नी जड़ी अपरेंट पावर वा यूटिलाइज हुंदी पाई है जिद्धा माल लोग हो न पॉइंट फाइफ लेगिंग पारफेक्टर रे साड़े को जां 50% भी यह नूं पारफेक्टर का यगत तरन लिखिया नेल सकता है ठीक है 50% पारफेक्टर री ठीक है इट मीज देट इट इट विल इटमींज देट इट विल इट विल यूटिलाइज ऑंली जूटिलाइज ऑंली 50% 50% ठीक है 50% of apparent power of apparent power ठीक है जे 0.8 और ये दा मदलब की इन दावा इत विल जूटलाइज एटी परसंट ओफ apparent power जदा जड़ा पार फैक्टर जड़ा हो जड़ा हो जड़ा हो जड़ा हो जड़ा जड़ा है जड़ी apparent power दी utilization वाद दी ठीक है न होने यह थे किया एट ही ते 80% जड़ी या apparent power नूँ यूटलाइज करता प्या इस वालब 4% जड़ा नहीं करता प्या 4% सब्सक्राइज हो जड़ी हो जड़ी है ओके क्लियर एच कोई प्रॉब्म ते नहीं ओके थैंक यू